Hello Guys, Vocabulary from the Newspaper Series के आज के एपिसोड में हमारा फर्स्ट वर्ड है Inaugurates I-N-A-U-G-U-R-A-T-E-S आप इस न्यूज हैडलाइन में देख सकते हैं Vice President Inaugurates First Sanic School of Eastern UP यानि हमारे Vice President जगदीब धनकर जी ने Eastern UP में पहले Sanic School का उदगाटन किया लेकिन क्योंकि न्यूज हैडलाइन के वर्ड प्रिजेंट इंडेफिनेट टैंस का यूज करती हैं इसलिए आप वर्ड यहाँ पर प्रिजेंट फर्म में देख रहे हो तो Inaugurates means उदगाटन करना I-N-A-U-G-U-R-A-T-E-S Inaugurates आज हमारा second word इस न्यूज लाइन से है Ready to contest All Haryana Seats Sage up as Alliance Talks Stop तो word है Alliance A-L-L-I-A-N-C-E Alliance means होता है Gut Bandhan Okay, Alliance Guys, हमारा third word है इस न्यूज हैडलाइन से Omer's Remarks और अफजल Guru Spark Slugfest तो word है Slugfest S-L-U-G-F-E-S-T Slugfest means होता है Garma-garam-vad-vivaad यानि जब कोई ऐसा बयान दिया जाता है जो समने वाली party को चुपता है तो वो भी उसी तरह का counter करती है ऐसा कोई बयान देती है तो इस तरह के विवाद को वाद-विवाद को कह जाता है Slugfest S-L-U-G-F-E-S-T पार्सओपी स्पीच नाउ हमारा फोर्थ वर्ड इस न्यूज हैडलाइन से है Transparency is the right drug for I use regulation तो word है Transparency T-R-A-N-S P-A-R-E-N-C-Y Transparency means पारदर्सिता ओके पार्सओपी स्पीच नाउ Guys हमारा word number 5 इस न्यूज हैडलाइन से है Melan Transparency Brutal Encounter into Paraglory तो word है Encounter E-N-C-O-U-N-T-E-R Encounter word के वैसे तो काई मीनिंग होते हैं जैसे अगर आप पुलिस के पंटे विउ से देखें तो Encounter का मतलब होता है मुठवेड लेकिन क्योंकि यह Sports के context में है वर्ड यहाँ पर तो Sports के context में Encounter का मीनिंग है बेलंद यानि मुकाबला ओके? Parts of speech now I hope आज का episode आपको पसंद आया होगा क्या feedback है कॉमेंट करें हम फिर आएंगे एक नए episode के साथ Till then जहें